Hello friends, welcome to channel current affair updated. This is Dewashish Awasthi. आज अभी टू मिनट सीरीज में आपको एक इंपॉर्टेंट रिवर के बारे में जल्दी से डिस्कस करने वाला हूं। That is river name is Kaveri river. Okay, तो चलिए डिस्कस करते हैं इस Kaveri River के बारे में। ओके, सबसे पहले ये ओरिजिनेट कहां से होती है, तो मैं आपको बता दूं कर्नाटका से ओरिजिनेट होती है। कर्नाटका में याद रखिएगा ब्रह्मगिरी हिल्स है, वहां से ओरिजिनेट हो रही है। और जगह का नाम आप देखिए बड़ा आसान है, ताला Kaveri. तो याद कर सकते हैं Kaveri के नाम से ही ताला Kaveri जगह है, याद रखिएगा। ब्रह्मगिरी हिल्स में कर्नाटका में वहां से ओरिजिनेट होती है Kaveri River, तो कर्नाटका से ओरिजिनेट हो गई। और इसका नाम देखिए वहां पे इसका, और हम इसको पोनी के नाम से भी जानते हैं, मतलब पोनी रिवर Kaveri का ही नाम है। ओके, तो आप देख सकते हैं ये जगह है ताला Kaveri, जहां से Kaveri River कर्नाटका से ओरिजिनेट होती है। अब अगर मैं इसके बारे में कुछ बेसिक पॉइंट्स आपको बताऊं, ये कितनी हाइट से ओरिजिनेट हो रही है, तो अराउंड 1340 मीटर की हाइट से ओरिजिनेट हो रही है। लेंथ अगर आप देखेंगे इसकी तो याद रखिए 765 किलोमीटर की है, मतलब अगर कर्नाटका से ओरिजिनेट हो रही है 765 है। और याद रखिए ईस्ट फ्लोइंग रिवर है, मतलब ये रिवर आकर कहां गिर रही है, that is Bay of Bengal में, रिमेंबर। ठीक है, इसको हम दक्षिण गंगा के नाम से भी जानते हैं, even the Ganga of the south भी इसको कहा जाता है। तो क्वेश्चन बहुत पूछा जाता है, ये आपको याद रखना है। अब आप सोचोगे सिर्फ कर्नाटका से ओरिजिनेट हो रही है और कहां कहां से फ्लो करती है, तो कर्नाटका से ओरिजिनेट हो रही है, कर्नाटका में फ्लो कर रही है, तमिलनाडु में फ्लो कर रही है, केरल एंड पुदुचेरी। तो याद रखिए इन चार प्लेसेस में रिवर फ्लो करती है, इंपॉर्टेंट है। और कहां जाकर अपना पानी ड्रेन आउट करती है वो अभी आपको याद रखना, that is Bay of Bengal. तो बे ऑफ बंगाल में पानी अपना ये ड्रेन आउट करती है, इसलिए इसको ईस्ट फ्लोइंग रिवर कह रहे हैं। और याद रखिएगा अगर साउथ में हम बात करें तो हमने सबसे बड़ी रिवर देखी थी गोदावरी, कृष्णा, ये ऑलरेडी मैं पढ़ा चुका हूं। और याद रखिएगा अब जो हम रिवर देख रहे हैं कृष्णा, सॉरी जो that is Kaveri is the third largest in South India, remember. तो आपको मेरे प्लेलिस्ट जरूर चेक करिएगा, मैंने ऑल rivers भी करा रखी हैं। ओके, अब अगला क्वेश्चन जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, rivers की ट्रिब्यूटरीज आपसे पूछी जाती है। ओके, जब मैंने Kaveri River आपको बताया कर्नाटका से ओरिजिनेट हो रही है, तो इसकी देखिए right bank left bank tributaries होंगी। तो जो इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी होगी, मतलब नीचे साइड से राइट बाय साइड ये हुआ, रिमेंबर, और लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी जो ऊपर साइड से होंगी, रिमेंबर, ऐसे आप याद कर सकते हो। तो ट्रिब्यूटरीज आपको याद रखनी है, इसकी ट्रिब्यूटरीज कौन कौन सी हैं। तो देखिए लेफ्ट बैंक ट्रिब्यूटरी पहले मैं बता रहा हूं आपको, मतलब ये ऊपर साइड से आपको बता रहा हूं कौन कौन सी ट्रिब्यूटरीज हैं। एक है हरंगी, हेमावती, तो एच एच के नाम से आप याद कर सकते हैं, शिमशा और अर्कावती। तो रिमेंबर ये आपको याद करना जरूरी है, ठीक है, क्योंकि क्वेश्चन आपके एग्जाम में ट्रिब्यूटरीज से बहुत पूछे जाते हैं। अगर मैं इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरीज की बात करूं, राइट बैंक मतलब नीचे साइड से जो ट्रिब्यूटरीज में ज्वाइन कर रही हैं, देखिए लक्ष्मण तीर्था पहले याद रखना आपको, ठीक है, कबानी बहुत फेमस ट्रिब्यूटरी है कबानी, याद रखिए राइट बैंक ट्रिब्यूटरी है। फिर है सुवर्णावती, याद रखिए सुवर्णावती भी इंपॉर्टेंट ट्रिब्यूटरी है, भवानी तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ओके, और लास्ट में लिखा है अमरावती और नोएल, रिमेंबर। तो ये जितनी भी ट्रिब्यूटरीज हैं इनके नाम लेफ्ट बैंक राइट बैंक नहीं भी याद हो रही है, एटलीस्ट आपको ट्रिब्यूटरीज तो याद रखनी, एग्जाम में इससे क्वेश्चन बहुत फ्रेम किए जाते हैं। ओके, अब आगे अगर बढ़ें तो इसमें बहुत सारे डैम्स भी बने हुए हैं, ठीक है। तो देखिए तीन डैम मैं आपको बता दूं जो डायरेक्टली Kaveri River पे बने हैं, बाकी इसकी ट्रिब्यूटरीज पे बने हैं। तो पहले ऐसे डैम देखते हैं जो Kaveri पे बने, बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे कि कृष्णा राज सागर डैम बहुत पूछा जाता है, नाम कृष्णा है तो कृष्णा रिवर मत लगा देना, Kaveri River पर है, याद रखिए कर्नाटका में, तो ये इंपॉर्टेंट डैम हो गया, ठीक है। अगला है Kaveri में जिसको ग्रैंड एनिकट भी कहते हैं, जो कि तमिलनाडु पे है। इसका दूसरा नाम याद रखिएगा कलानई है, रिमेंबर ये भी तमिलनाडु पर है, Kaveri River पर बना हुआ है। मितू डैम ये भी तमिलनाडु में है, Kaveri River पर है। नेक्स्ट आप देखिए, जैसे मैंने कहा हेमावती डैम कर्नाटका में है, ऑफकोर्स ये डायरेक्टली Kaveri River पर नहीं, उसकी ट्रिब्यूटरीज पर है, ठीक है। हरंगी डैम अगेन उसकी ट्रिब्यूटरी पर है, कर्नाटका। कंबानी डैम कर्नाटका में लोकेटेड है। अमरावती डैम तमिलनाडु में लोकेटेड है। और याद रखिएगा बनासुरा सागर डैम केरल में लोकेटेड है। तो ये जितने भी डैम हैं इसकी ट्रिब्यूटरीज में है, बट स्टार्टिंग के तीन डैम जो है वो Kaveri River पर ही है, इसलिए उनको याद करना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसमें कोई फेमस वाटरफॉल है, बिल्कुल दो इंपॉर्टेंट वाटरफॉल याद रखिएगा। शिवा समुद्रम वाटरफॉल, देखिए उसका मैंने इमेज बना रखा है जो कि बहुत फेमस कर्नाटका में लोकेटेड है, जो Kaveri River पर है, ठीक है। अगला आप देख रहे होंगे होगनेकल वाटरफॉल जो कि तमिलनाडु में है, ये भी इंपॉर्टेंट है, Kaveri River पर है। तो Kaveri River पर दो इंपॉर्टेंट वाटरफॉल बताएं। ऐसे ही अगर मैं बोलूं कि यहाँ पे कोई टाइगर रिजर्व या नेशनल पार्क पर है Kaveri River पर, तो बहुत इंपॉर्टेंट मधुमलाई नेशनल पार्क याद रखिएगा, तमिलनाडु पर है, जो याद रखिए इसी के बैंक पे बना हुआ है, इंपॉर्टेंट है। ऐसे ही कावेरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो कर्नाटका में है, दोनों ही इसकी बैंक पर आते हैं तो इंपॉर्टेंट हो जाते हैं। ये तो चलिए आपको Kaveri के नाम से याद रहेगा, बट मधुमलाई आपको याद रखना है, ठीक है, क्योंकि इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन इस तरह भी फ्रेम किए जाते हैं। और जाते जाते मैं आपको आइलैंड्स बता दूं, क्या इस पर कोई फेमस आइलैंड है? Yes, Kaveri form two important islands in Karnataka जो कि इंपॉर्टेंट है। एक का नाम है सिंहपट्टनम, आपने शायद टीपू सुल्तान के बारे में पढ़ा होगा तो सिंहपट्टनम का नाम बहुत आता है, ओके वेरी गुड। और शिवा समुद्रम, देखिए तो दोनों इंपॉर्टेंट आइलैंड्स हैं जो आपको याद रखना है, इस रिवर पर है। और एक आप देख सकते हैं तमिलनाडु पर भी आइलैंड है, that is Srirangam island, remember. तो ये तीन आइलैंड्स जो है इंपॉर्टेंट है, Kaveri River पर बनते हैं, न्यूज़ में भी रहते हैं, ओके, हिस्ट्री पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर मैंने Kaveri River के बारे में जल्दी से क्विक सेशन में आपको कंप्लीट Kaveri River बता दी, ओके। अगर आप मेरे कंप्लीट कोर्सेज को ज्वाइन करेंगे, रिमेंबर यहाँ पर आप indian geography के कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हैं, जिसमें ऑफर भी चल रहा है अभी, तो एक बार जाकर Application को विजिट करो, वहाँ पर सारे लेक्चर्स आपको मिलेंगे। बहुत ही, यहाँ तो मैंने आपको जल्दी से बताया, वहाँ पर मैं आपको बहुत डिटेल में चीज़ें बताता हूँ, आपको हर एग्जाम में हेल्प करेंगे। प्लस अगर आपको नोट्स चाहिए तो वो भी ऑर्डर कर सकते हो। तो एक बार आप लेक्चर्स अगर परचेज करना चाहते हो, Application को डाउनलोड करो, नाम है Dewashish classes, ऐप को डाउनलोड कर लिया तो आपको सारे आपके प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएंगे। यूपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हो तो एक बार तो ऐप को विजिट करना बनता ही है, रिमेंबर, क्योंकि बहुत सारे कोर्सेज आपके एग्जाम पर्सपेक्टिव से, इवन हर ईयर के लिए 2023 में दे रहे हो, 4 में दे रहे हो, 25 में दे रहे हो, 1 ईयर, 2 ईयर, 3 ईयर कोर्सेज सारे अवेलेबल हैं, ओके। यहाँ मैंने आपको Kaveri River के बारे में जल्दी बताता हूँ क्योंकि 2 मिनट सीरीज का नाम है इसका, याद रखिएगा। Kaveri River मैंने डिस्कस किया। नेक्स्ट टॉपिक आप क्या चाहते हो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताओ, मैं वो टॉपिक पे वीडियो आपके सामने लेके आऊंगा और बहुत जल्दी इसको बेसिक में हम बता देंगे। अब आप कह रहे हैं सर इसका पीडीएफ कहाँ मिलेगा? इसका पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा मेरे टेलीग्राम ग्रुप पे, ज्वाइन करो टेलीग्राम ग्रुप और ये पीडीएफ आप इसकी आपको वहाँ मिल जाएगी। कमेंट जरूर करो यार, कमेंट करोगे तो पता चलेगा कि आपको वीडियो कैसा लग रहा है और आप और कौन से टॉपिक पे वीडियो चाहते हो उस पर भी हम लेक्चर जरूर बनाएंगे। कोई डाउट क्वेरी है कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thank you.